hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार भर्ती के लिए राजस्थान ज्योग्राफी की क्लास स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी नौ क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी थी, ठीक है, जिसमें राजस्थान के भौतिक प्रदेश है वो सारे के सारे कंप्लीट हो चुके हैं, चार भागों में बांटा गया था, ठीक है। आज अपना नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है जलवायु। नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है जलवायु। तो दोस्तों, अगर आपने अगर पिछले अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिलेगा Rajasthan Geography patwar भर्ती परीक्षा 2019, ठीक है। तो आप वहाँ जाके सारे के सारे वीडियो हैं वो देख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, क्लास नंबर 10। देखो, अपना टॉपिक है इसमें जलवायु, ठीक है। तो जलवायु में अपन क्या-क्या पढ़ेंगे, तो देखो सबसे पहले अपन पढ़ेंगे जलवायु में जलवायु किसे कहा जाता है, ठीक है, जलवायु किसे कहा जाता है। दूसरे नंबर पे पढ़ेंगे प्रकार व वर्गीकरण, ठीक है, दूसरे नंबर में पढ़ेंगे अपन प्रकार व वर्गीकरण, और तीसरे नंबर में पढ़ेंगे ऋतु परिवर्तन, और चौथे नंबर पे पढ़ेंगे जलवायु संबंधी अन्य महत्वपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों अपन ये चार चीज़ पढ़ेंगे जलवायु के अंदर, जिसमें आज शुरुआत की जो दो चीज़ हैं, जलवायु किसे कहा जाता है और जलवायु के प्रकार और वर्गीकरण, ठीक है, ये अपन पढ़ेंगे आज। बाकी के दो हैं ये कल पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले जलवायु किसे कहते हैं, तो देखो नंबर ए पॉइंट, ठीक है। तो देखो वायुमंडल, ये अपना पूरा का पूरा पृथ्वी है, वायुमंडल है, ठीक है। तो देखो दीर्घकालीन घटनाएँ जलवायु कहलाती है, ठीक है, दीर्घकालीन घटनाएँ हैं वो जलवायु कहलाती है, और अल्पकालीन घटनाएँ मौसम कहलाती है। कोई अगर आपको पूछ ले कि जलवायु किसे कहते हैं, तो दोस्तों दीर्घकालीन घटनाएँ जलवायु कहलाती है और अल्पकालीन घटनाएँ मौसम कहलाती है। यानी कि अचानक परिवर्तन हो जाए तो उसको मौसम कहते हैं। जैसे कि दिन भर बादल है वो साफ रहते हैं और अचानक से बारिश का माहौल बन जाता है, ठीक है, बारिश आ जाती है, तो उसको कहते हैं मौसम, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, मौसम। तो देखो पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल को दीर्घकालीन घटनाओं को जलवायु कहते हैं। तो दोस्तों पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल की दीर्घकालीन घटनाओं को जलवायु कहते हैं, ठीक है। देखो जलवायु का निर्धारण 30 वर्षों की औसत दशाओं के आधार पर किया जाता है। तो जलवायु का जो निर्धारण है वो 30 वर्षों की औसत दशाओं के आधार पर किया जाता है जलवायु का वर्गीकरण। याद रखना दोस्तों इस चीज़ को, ठीक है।
देखो, पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल की अल्पकालीन घटनाएं मौसम कहलाती है। पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल की जो अल्पकालीन घटनाएं हैं, ठीक है, यानी कि अचानक परिवर्तन आ जाता है तो उसे क्या कहते हैं, मौसम कहते हैं, ठीक है। अब देखो, ये तो हो गया अपना ए पॉइंट कंप्लीट कि जलवायु किसे कहते हैं, आप सभी को पता भी चल गया होगा। तो दोस्तों आज अब देखो बी नंबर का टॉपिक देखो, जलवायु कैसी है, ठीक है। तो जलवायु देखो, यहाँ पे आपको यहाँ पे ग्लोब दिख रहा है, ऊपर ही ऊपर देखो शीतोष्ण कटिबंध यानी कि शीत कटिबंध कहते हैं उसको, ठीक है। ऊपर ही ऊपर शीत कटिबंध साढ़े छियासठ डिग्री के ऊपर देखो, ठीक है। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा साढ़े तेईस डिग्री। आपको सभी को पता है कि साढ़े तेईस डिग्री है वो राजस्थान से होकर गुजरती है, दक्षिण से होकर, ठीक है। तो ये राजस्थान है, राजस्थान के बिल्कुल दक्षिण भाग से ये साढ़े तेईस डिग्री है, ये गुजरती है। उसके बाद में दोस्तों उष्ण कटिबंध आ जाता है, फिर जीरो डिग्री यानी कि भूमध्य रेखा, ठीक है। अब दोस्तों देखो, ये तो आपको पता चल गया होगा कि शीत कटिबंध और शीतोष्ण कटिबंध और साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है। अब देखो राजस्थान की स्थिति, राजस्थान की अगर स्थिति देखें तो शीतोष्ण कटिबंध के अंदर बत्तीस जिले आते हैं। शीतोष्ण कटिबंध के अंदर कितने जिले आते हैं? बत्तीस। और उष्ण कटिबंध के अंदर कितना, कौन सा जिला आता है? तो वो बांसवाड़ा, यानी कि तैंतीस जिले हैं, जिसमें शीतोष्ण कटिबंध में बत्तीस जिले आते हैं और उष्ण कटिबंध में सिर्फ और सिर्फ एक जिला जिसका नाम है बांसवाड़ा, ठीक है। अब देखो जलवायु वर्गीकरण पढ़ेंगे अपन सी भाग में, ठीक है। जलवायु वर्गीकरण, तो देखो जलवायु वर्गीकरण को दोस्तों दो भागों में बांटा गया है, एक है सामान्य जलवायु वर्गीकरण, दूसरा है व्यक्तिगत जलवायु वर्गीकरण, ठीक है। तो देखो सामान्य जलवायु वर्गीकरण में दोस्तों इसके कितने प्रकार हैं, तो इसके पांच प्रकार हैं, ठीक है। आधार यानी कि ये सामान्य जलवायु वर्गीकरण है, इसका आधार क्या माना गया है, इसका आधार है वो है दोस्तों वर्षों के आधार पर, यानी कि मैंने आपको बताया था कि 30 वर्षों के आधार पर जलवायु का वर्गीकरण किया जाता है, सामान्य जलवायु वर्गीकरण का, ठीक है। व्यक्तिगत आधार पर अगर अपन देखें तो दोस्तों तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है, व्यक्तिगत जलवायु वर्गीकरण को। इसमें देखो राजस्थान की जलवायु की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो राजस्थान में देखो यहाँ पे कोपेन, टिवार्थो और थोंटवेट, ये अपन तीन व्यक्तिगत जलवायु वर्गीकरण इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। ये तीन जलवायु वर्गीकरण पढ़ेंगे अपन, कोपेन, टिवार्थो और थोंटवेट। कोपेन ने दोस्तों राजस्थान की जलवायु को चार भागों में बांटा है, ठीक है, और उसका आधार क्या माना है, उसका आधार माना है वनस्पति, ठीक है, क्या माना है, वनस्पति। टिवार्थो ने दोस्तों राजस्थान की जलवायु को, को भी चार भागों में बांटा गया है और आधार माना है वो है वर्षा को, ठीक है, वर्षा को आधार माना है टिवार्थो ने। और थॉर्नथवेट ने भी दोस्तों चार भागों में बांटा है, जिसमें थॉर्नथवेट ने जो आधार माना है जलवायु का वो क्या माना है, तापमान, वाष्पीकरण और वर्षा, ठीक है, तापमान, वाष्पीकरण और वर्षा, ये तीन माने हैं थॉर्नथवेट ने, ठीक है। अब आगे देखो दोस्तों, जलवायु का सामान्य वर्गीकरण, ठीक है, जलवायु का सामान्य वर्गीकरण पढ़ेंगे, फिर उसके बाद में जो व्यक्तिगत है, व्यक्तिगत के आधार पर पढ़ेंगे, यानी कि तीनों के जो चार चार भाग है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो, सामान्य आधार पर राजस्थान की जलवायु को पांच भागों में बांटा गया है, जिसका आधार वर्षा है, ठीक है, यानी कि राजस्थान का सामान्य वर्गीकरण है वो चार भागों में, सॉरी पांच भागों में बांटा गया है और जिसका आधार जलवायु सॉरी वर्षा है, ठीक है। अब देखो वो पांच भाग कौन से हैं वो मैं आपको इसमें बता देता हूं। तो देखो जलवायु के प्रकार, अब मैंने आपको भौतिक विभाग पढ़ाए थे, भौतिक विभाग में मैंने आपको बताया था कि दोस्तों किसमें कितना प्रतिशत यानी कि कितने सेंटीमीटर वर्षा होती है, ठीक है। तो देखो एक तो है शुष्क कटिबंधीय और एक है अर्ध शुष्क कटिबंधीय। तो शुष्क कटिबंध में दोस्तों वर्षा होती है वो जीरो से 20 सेंटीमीटर प्रति ईयर, यानी कि एक साल में जीरो से 20 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है किसमें, तो शुष्क कटिबंध में, ठीक है। और ये क्षेत्र किसमें आता है, तो ये मरुस्थल में आता है, ठीक है। दूसरा देखो अर्धशुष्क कटिबंधीय, इसमें आता है दोस्तों 20 से 40 सेंटीमीटर ईयर, ठीक है, यानी कि 20 से 40 सेंटीमीटर वर्षा होती है एक साल में, तो वो आता है अर्धशुष्क कटिबंधीय में, ठीक है। ये भी आता है दोस्तों मरुस्थल में, आपने पढ़ा होगा कि 0 से 25 और 25 से 50 मरुस्थल में, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों सामान्य वर्गीकरण की बात हो रही है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। सामान्य वर्गीकरण की बात यहाँ पे हो रही है, तो यहाँ से 0 से 20 सेंटीमीटर और 20 से 40 सेंटीमीटर प्रति ईयर का इसमें मरुस्थल में आता है वर्षा, ठीक है। देखो उसके बाद में तीसरे नंबर पे आता है उपार्द्र। उपार्द्र में दोस्तों 40 से 60 सेंटीमीटर प्रति ईयर वर्षा होती है, वो होती है दोस्तों अरावली में, ठीक है। उपार्द्र क्षेत्र आता है किसमें, अरावली के अंदर, ठीक है। उसके बाद में देखो आर्द्र, आर्द्र का मतलब होता है 60 से 80 सेंटीमीटर वर्षा प्रति साल, यानी कि एक साल में 60 से 80 सेंटीमीटर वर्षा जहाँ पे हो रही है वो कहलाता है दोस्तों आर्द्र क्षेत्र है। और ये किस कौन से भाग में आता है, तो ये मैदानी भाग में आता है, ये पूर्वी जो क्षेत्र है इसके अंतर्गत आता है ये, ठीक है।
उसके बाद में देखो अति आर्द्र, अति आर्द्र में दोस्तों 80 से 120 सेंटीमीटर प्रति ईयर वर्षा होती है, ठीक है। और ये कौन से भौतिक प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो ये हाड़ौती का पठार के अंदर आता है, ठीक है। हाड़ौती के पठार को माल का पठार भी अपन बोल सकते हैं, ठीक है। हाड़ौती के पठार में कौन सी जलवायु रहती है? तो अति आर्द्र जलवायु रहती है, ठीक है। ये तो हो गया दोस्तों जलवायु का सामान्य वर्गीकृत, ठीक है। अब देखो वर्गीकृत जलवायु वर्गीकरण, तो देखो कोपेन का जलवायु वर्गीकरण, देखो मैंने आपको तीन व्यक्तिगत जलवायु वर्गीकरण बताए थे, कोपेन, टिवार्थो और थॉर्नट्वेट, ठीक है। तो देखो अब सबसे पहले अपन कोपन, कोपेन पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो कोपेन का जलवायु वर्गीकरण, तो देखो कोपेन के अनुसार राजस्थान को चार जलवायु प्रदेश में बांटा गया है और जिसका आधार है वो वनस्पति को माना है। कोपेन ने जलवायु वर्गीकरण का आधार क्या माना है? तो वनस्पति माना है, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है, वनस्पति माना है, ठीक है। देखो कौन कौन से हैं, तो एक तो है ए यानी कि ए डब्ल्यू, फिर बी, देखो बी के अंदर कौन कौन से शब्द जोड़े हैं नए, तो डब्लू और एस, डब्लू यानी कि मरुस्थल शुष्क, ठीक है, और एस का मतलब स्टेपी यानी कि छोटी घास यानी कि अर्ध शुष्क, ठीक है। अब देखो ए से क्या बन गया, ए डब्लू, बी को दो भागों में बांट दिया, एक तो डब्लू लगा दिया उसके आगे और एक के लगा दिया एस आगे, तो देखो बी डब्लू एच डब्लू, ठीक है, और एक एस का क्या हो गया, बी एस एच डब्लू, ठीक है। तो ये बी को दो भागों में बांट दिया तो चार तीन तो ये हो गए, ठीक है, और चौथा है सी, सी का हो जाएगा सी डब्लू जी, ठीक है। कोपेन ने चार भागों में बांटा है जलवायु को, ठीक है, A W, B W H W, B S H W और सी डब्ल्यू जी, ठीक है। ये चार भागों में बांटा है कोपेन ने राजस्थान की जलवायु को, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ ये चारों के चारों, ठीक है। देखो सबसे पहले दोस्तों बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू यानी कि शुष्क मरुस्थलीय क्षेत्र की बात हो रही है यहाँ पे, जैसलमेर, ठीक है, जैसलमेर पूरा का पूरा इसमें आ चुका है, बाड़मेर भी है, बीकानेर भी है, ठीक है। तो देखो शुष्क क्षेत्र की बात हो रही है यहाँ पे, और बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू कोपेन ने ये बांटा है और ये जीरोफाइट यानी कि मरुद्भिद वनस्पति को माना है यहाँ पे। तो मरुद्भिद यानी कि मरुद के अंदर उगने वाले यानी कि मरुस्थल में जो उगने वाले वनस्पति के आधार पर कोपेन ने दोस्तों ये वर्गीकरण किया है। तो B W H W Jaisalmer, Bikaner और बाड़मेर का कुछ क्षेत्र भी आता है, उत्तरी क्षेत्र, ठीक है। तो यह आएगा बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में।
फिर उसके बाद में देखो अर्धशुष्क की मैंने आपको बताया था अर्धशुष्क, तो अर्धशुष्क के अंदर बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू यानी कि स्टेपी, जोधपुर, पाली, जालोर, बाड़मेर, नागौर, ठीक है। तो ये आएंगे दोस्तों बी एस एच डब्ल्यू यानी कि अर्धशुष्क क्षेत्र में, और यहाँ पे B W sorry B S H W जलवायु पाई जाती है, ठीक है। उसके बाद में मैंने आपको बताया था C W G, C W G यानी कि मैदानी भाग में होता है ये, ठीक है। ये वनस्पति, ये जो जलवायु है ये मैदानी भाग में पाई जाती है, मानसूनी जलवायु उपार्द्र क्षेत्र कहलाता है ये, ठीक है, सी डब्ल्यू जी। अब देखो ए डब्ल्यू, यहाँ पे दोस्तों आपको बांसवाड़ा का क्षेत्र मिलेगा, ठीक है। इसमें सवाना वनस्पति पाई जाती है, ठीक है। तो ये कोपेन ने चार वर्गीकरण किए थे राजस्थान की जलवायु का, तो B W H W, B S H W, C W G और ए डब्ल्यू, ठीक है। आप ये डायग्राम अगर माइंड में रखते हैं तो दोस्तों परीक्षा में जैसे ही कोई जिला आएगा तो आपको ऑटोमेटिक है वो इसमें पता चल जाएगा, ठीक है। ए डब्ल्यू है वो दक्षिण भाग में है, सी डब्ल्यू जी पूर्वी भाग में, और बी एस एच डब्ल्यू ये दोस्तों अर्धशुष्क क्षेत्र में, और बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू ये शुष्क क्षेत्र में, ठीक है। ये हो गया दोस्तों किसका, कोपेन का वर्गीकरण। अब देखो दोस्तों ए डब्ल्यू क्षेत्र में कौन सा आता है, तो ए डब्ल्यू सबसे नीचे नीचे पाया जाता है। तो देखो इसमें जलवायु, जलवायु है वो आर्द्र और अति आर्द्र पाई जाती है, ठीक है, आर्द्र और अति आर्द्र। आर्द्र के अंदर मैंने आपको कितनी सेंटीमीटर वर्षा बताई थी, तो 60 से 80, ठीक है, और अति आर्द्र में 80 से 120, ठीक है, सेंटीमीटर वर्षा बताई थी मैंने इसमें। और इसमें वनस्पति है वो सवाना वनस्पति पाई जाती है। विस्तार, इसका विस्तार है वो हाड़ौती क्षेत्र यानी कि बूंदी को छोड़कर इसमें, ठीक है, वागड़, वागड़ क्षेत्र इसमें आएगा, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और प्रतापगढ़ का क्षेत्र दोस्तों ए डब्ल्यू के अंतर्गत आता है, और माउंट आबू भी साथ में, ठीक है। तो जो कोपेन के अनुसार ए डब्ल्यू है, जो जलवायु है वो दोस्तों दक्षिण भाग में पाई जाती है और इसमें वनस्पति सवाना पाई जाती है। इसका विस्तार है वो हाड़ौती क्षेत्र में यानी कि बूंदी को छोड़कर बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और माउंट आबू, ये चार जिले आते हैं दोस्तों ए डब्ल्यू में। देखो यहाँ पे विशेष क्या है, यहाँ सघन वनस्पति पाई जाती है यानी कि वनस्पति घनत्व सर्वाधिक पाया जाता है यहाँ पे, ठीक है। आगे देखो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू, ठीक है, तो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू यानी कि मैंने शुष्क मरुस्थल के बारे में आपको बताया था। तो जलवायु, जलवायु दोस्तों शुष्क मरुस्थलीकरण जलवायु पाई जाती है।
ठीक है। वनस्पति, वनस्पति दोस्तों इसमें मरुद्भिद है, ठीक है। कौन सी वनस्पति है यहाँ पे? मरुद्भिद, जिसको अपन क्या बोलते हैं? जीरोफाइट्स। क्या बोलते हैं? जीरोफाइट्स। इसका जो विस्तार है वो दोस्तों जैसलमेर और बीकानेर के अंतर्गत आता है, ठीक है, और बाड़मेर का कुछ क्षेत्र भी आता है इसमें। तो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू यानी कि शुष्क क्षेत्र, इसमें जैसलमेर बीकानेर का क्षेत्र और साथ में बाड़मेर का भी कुछ क्षेत्र इसमें आता है, ठीक है। आंशिक, आंशिक रूप से दोस्तों देखो गंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू भी इसके अंतर्गत आते हैं। विशेष, विशेष क्या है कि कम वर्षा वाला क्षेत्र यानी कि 0 से 25 सेंटीमीटर वाले क्षेत्र के अंतर्गत ये बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू जलवायु आती है। देखो मैंने आपको एक तो सामान्य के अंदर बताया था, सामान्य के अंदर मैंने आपको क्या बताया था कि 0 से 20 और 20 से 40, ठीक है। और अब देखो कोपेन ने क्या किया है, कोपेन ने कर दिया 0 से 25, ठीक है। तो कम वर्षा वाला क्षेत्र 0 से 25 सेंटीमीटर जहाँ पे वर्षा होती है वो शुष्क मरुस्थलीय क्षेत्र कहलाता है। और कम वनस्पति यहाँ पे पाई जाती है, यानी कि कंटीली वनस्पति यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। देखो जीरोफाइट्स, जीरोफाइट्स क्या होता है? तो जीरोफाइट्स वह वनस्पति जिसकी जड़ें गहरी, छाल मोटी और पत्तियां छोटी होती है। वह वनस्पति जिसकी जड़ें गहरी, छाल मोटी और पत्तियां छोटी होती है, उसको कहते हैं दोस्तों जीरोफाइट्स, ठीक है। और इनको मरुद्भिद भी बोलते हैं अपन, ठीक है। अब देखो उसके बाद में आती है B S H W. B S H W में देखो जलवायु, मैंने आपको बताया था अर्धशुष्क वाला क्षेत्र है, ठीक है, यानी कि अर्धशुष्क में 25 से 50 सेंटीमीटर वर्षा की बात हो रही है दोस्तों कोपेन के अनुसार। तो जलवायु यहाँ पे अर्धशुष्क मरुस्थलीय जलवायु पाई जाती है और वनस्पति है वो यहाँ पे स्टेपी पाई जाती है, ठीक है। और विस्तार, विस्तार दोस्तों यहाँ पे लूणी नदी का जो क्षेत्र है, जालोर, बाड़मेर, जोधपुर, पाली और नागौर, यहाँ तक दोस्तों ये इसका विस्तार है, ठीक है। और भी जिले इसमें शामिल होते हैं देखो। और शेखावाटी, शेखावाटी का क्षेत्र है और गग्गर यानी कि गंगानगर, ठीक है। तो गंगानगर हनुमानगढ़ का जो क्षेत्र है वो भी दोस्तों इसके अंतर्गत आता है बी एस एच डब्ल्यू का, ठीक है। आपको आपके दिमाग में अगर वो डायग्राम ऊपर वाला अगर सेट है तो दोस्तों आप कोपेन की जलवायु का वर्गीकरण है वो आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। देखो विशेष क्या है, तो राजस्थान में कोपेन का सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश है कौन सा? बी एस एच डब्ल्यू, अर्धशुष्क मरुस्थलीय जलवायु, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों चौथे नंबर का आता है सी डब्ल्यू जी। तो मैंने आपको बताया था कि पूर्वी राजस्थान, ठीक है, पूर्वी राजस्थान की बात हो रही है दोस्तों यहाँ पे, तो मैदानी क्षेत्र की बात हो रही है। तो सी डब्ल्यू जी जलवायु उपाद्र, ठीक है, वनस्पति मानसूनी जलवायु, ठीक है। विस्तार, विस्तार देखो ए बी सी डी, यानी कि दोस्तों आप सभी को पता होगा कि ये जो ए बी सी डी क्या है, तो अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, ठीक है। तो ये जो क्षेत्र है, ठीक है, ये इसके अंतर्गत आते हैं। ये जो ज़िले हैं R S T U plus Jaipur, ठीक है, सवाई माधोपुर आ गया इसमें। इस जो ज़िले हैं वो सारे के सारे इसमें सी डब्ल्यू जी क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। उदयपुर आ गया इसमें, राजसमंद आ गया, ठीक है। तो ये ऐसे आपको याद रखना है। अगर आपके मैप, सबसे पहले आप मैप को है वो माइंड में सेट करो, ठीक है। विशेष क्या है इसमें, तो विशेष में देखो यह जलवायु प्रदेश कृषि क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है। यह जलवायु प्रदेश है वो कृषि क्षेत्र के लिए प्रदेश है, क्योंकि यहाँ पर मैदानी भाग पाया जाता है। बनास नदी, चंबल नदी जो क्षेत्र है ये इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है। ये तो हो गया दोस्तों अपने कोपेन का वर्गीकरण। उसके बाद में देखो टिवार्थो का जलवायु वर्गीकरण। तो टिवार्थो का जलवायु वर्गीकरण, इसमें देखो राजस्थान की जलवायु को चार भागों में बांटा है टिवार्थो ने, ठीक है। आधार क्या माना है, आधार माना है वर्षा, ठीक है। राजस्थान की जलवायु को चार भागों में बांटा गया है और इसका आधार माना है वर्षा को, ठीक है। अब देखो कोपेन और टिवार्थो में क्या अंतर है, तो देखो कोपेन और टिवार्थो में देखो ए डब्ल्यू दक्षिण भाग के बारे में मैंने बताया था आपको, आर्द्र और अति आर्द्र क्षेत्र, ठीक है। और टिवार्थो ने उसका नाम भी क्या रखा है, ए डब्ल्यू रखा है, ठीक है। टिवार्थो ने भी उसका नाम क्या रखा है, ए डब्ल्यू। और यहाँ पे जो औसत वर्षा है वो 100 सेंटीमीटर के लगभग होती है। उसके बाद में देखो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू शुष्क क्षेत्र की बात हो रही है दोस्तों यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू के अंदर दोस्तों ये लास्ट वाला डब्ल्यू है ये हटा दिया किसने, टिवार्थो ने। तो क्या किया, बी डब्ल्यू एच, तो यहाँ पे वर्षा औसत क्या मानी गई है, 10 सेंटीमीटर वर्षा औसत इसमें मानी गई है। तीसरे नंबर का देखो कोपेन ने क्या किया कि अर्धशुष्क क्षेत्र यानी कि B S H W, B S H W, तो ये लास्ट वाला डब्ल्यू है ये हटा दिया किसने, टिवार्थो ने। तो क्या बना दिया, बी एस एच, ठीक है। वर्षा का जो औसत वार्षिक वर्षा है वो कितनी मानी है, तो 30 सेंटीमीटर मानी है, ठीक है। उसके बाद में C W G, C W G का क्या कर दिया दोस्तों इन्होंने, तो काऊ कर दिया, यानी कि सी ए डब्ल्यू, ठीक है। सी डब्ल्यू जी तो कोपेन ने दिया और टिवार्थो ने क्या दिया, सी ए डब्ल्यू, ठीक है। और यहाँ पे औसत वार्षिक वर्षा है वो 70 सेंटीमीटर मानी गई है, ठीक है। और इसमें कौन सा क्षेत्र आता है, तो मैदानी क्षेत्र यानी कि पूर्वी भाग इसमें आता है, ठीक है। अब देखो थोर्नटवेट का जलवायु वर्गीकरण, ठीक है। सेम टू सेम टिवार्थो का और कोपेन का लगभग सेम ही है, सिर्फ और सिर्फ सी डब्ल्यू जी की जगह क्या कर दिया, सी ए डब्ल्यू, ठीक है। और जहां पे डब्ल्यू लगा हुआ था वो टिवार्थो ने क्या कर दिया, हटा दिया, बाकी सारे के सारे इसमें सेम है, ठीक है। अब देखो थोर्नटवेट ने क्या किया, थोर्नटवेट ने देखो थोर्नटवेट के अनुसार राजस्थान की जलवायु को चार भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो सबने चार चार भागों में बना बांटा है व्यक्तिगत आधार पे। अब देखो आधार क्या माना है थोर्नटवेट ने, तो तापमान, वाष्पीकरण और वर्षा, ठीक है, ये तीन माना है किसने, थोर्नटवेट ने। कोपेन ने क्या माना है, तो दोस्तों कोपेन ने वनस्पति को माना है, ठीक है। अब देखो इसने दोस्तों थोड़ा सा चेंज कर दिया अपने अक्षर हैं वो, उसने तो क्या किसे लिए थे, ए बी और सी, ठीक है। ए को एक बार लिया, बी को दो भागों में बांट दिया और सी को एक, ठीक है। तो ये ऐसे करके कोपेन ने चार भागों में बांटा है और टिवार्थो ने भी सेम ऐसे ही किया है। थोर्नटवेट ने थोड़ा सा अलग किया है। थोर्नटवेट ने क्या किया है कि यहाँ तो ए बी सी ले लिया और इधर थोर्नटवेट ने सी डी और ई ले लिया, ठीक है। अब सिर्फ और सिर्फ इसमें यही फर्क है। तो देखो आधार, तापमान, वाष्पीकरण और वर्षा, सी से क्या बना दिया, सी ए डब्ल्यू, यानी कि वो वाष्पीकरण ज़्यादा, और डी को दो भागों में बांट दिया, सेम टू सेम कोपेन ने बांटा था बी को वैसे ही, तो डी ए डब्ल्यू और डी बी डब्ल्यू, ठीक है, डी ए डब्ल्यू और डी बी डब्ल्यू। ई देखो, ई को क्या कर दिया, तो ई ए डी, ठीक है, ई ए डी ये कर दिया दोस्तों मरुस्थल वाले क्षेत्र को, ठीक है। तो सी डी ई तो याद रखना है थोर्नटवेट में, और ए बी सी ये याद रखना है आपको कोपेन और टिवार्थो में, ठीक है। अब आगे देखो डायग्राम देखते हैं, ये डायग्राम है दोस्तों, यहाँ पे देखो सबसे पहले ई ए डी, ई ए डी की अगर अपन बात करें तो ई ए डी में देखो शुष्क जलवायु, ठीक है, विस्तार क्षेत्र मैंने आपको बताया जैसलमेर बाड़मेर, ठीक है, पश्चिमी जोधपुर, जैसलमेर बाड़मेर और पश्चिमी जोधपुर इसके अंतर्गत आता है शुष्क क्षेत्र में ई ए डी में, ठीक है। अब उसके बाद में दोस्तों देखो इसमें अर्ध शुष्क क्षेत्र की बात करें तो इसमें थोड़ा सा है वो चेंज कर दिया, ठीक है। चेंज क्या कर दिया इसमें, तो इसमें चेंज कर दिया जलवायु है वो मिश्रित जलवायु और विस्तार बीकानेर, हनुमानगढ़, गंगानगर, चूरू, ठीक है। तो ये कर दिया दोस्तों इसमें किसमें, तो देखो ई ए डी तो ये रहा, और उसके बाद में दोस्तों डी बी डब्लू, ठीक है, डी बी डब्लू इसमें लिखा हुआ नहीं है, ठीक है, डी बी और डब्लू, ठीक है। तो डी बी डब्लू में जलवायु है वो मिश्रित जलवायु, विस्तार बीकानेर, हनुमानगढ़, गंगानगर, चूरू, ये वाला क्षेत्र इसने डी बी डब्लू के अंदर कर दिया। उसके बाद में देखो D A W, D A W ये दोस्तों मध्य क्षेत्र ले लिया, यानी कि पूर्व पूर्वी वाला जो क्षेत्र है, मैदानी क्षेत्र है, वो पूरा का पूरा इसमें ले लिया है। और जलवायु इसमें अर्धशुष्क जलवायु पाई जाती है। और विस्तार, विस्तार में दोस्तों आपको देखो सर्वाधिक जिले हैं वो तीन, चार और चार, आठ और दो, दस जिले इसमें आते हैं, ठीक है। सवाई माधोपुर, सीकर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, ठीक है, ये जो राजसमंद, उदयपुर, ठीक है, टोंक, ये वाले जो क्षेत्र हैं ये इसमें ले लिए इसने डी ए डब्ल्यू ने, डब्ल्यू में, ठीक है, किसने, तो थॉर्नथवेट ने लिए हैं। उसके बाद में देखो सी ए डब्ल्यू इसमें पूरा का पूरा हाड़ौती क्षेत्र ले लिया है, ठीक है, सी ए डब्ल्यू, ठीक है। जलवायु इसमें शुष्क आर्द्र और उपार्द्र, ठीक है। विस्तार हाड़ौती यानी कि बूंदी को छोड़कर वागड़ और माउंट आबू क्षेत्र, ठीक है, ये ले लिया दोस्तों सी ए डब्ल्यू में, ठीक है, किसने, थॉर्नथवेट ने। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मेन चीज है वो मैं आपको इसमें बता देता हूँ। डी ए डब्ल्यू थॉर्नथवेट का सबसे बड़ा जलवायु प्रदेश है डी ए डब्ल्यू, जो आ, कौन सा वाला क्षेत्र है, जो पूर्वी वाला और दक्षिणी वाला क्षेत्र भी इसमें आता है, ठीक है, सिवाय हाड़ौती के पठार को छोड़कर। देखो व्यक्तिगत वैज्ञानिक जलवायु वर्गीकरण में, ठीक है, थॉर्नथवेट का वर्गीकरण सर्वाधिक मान्य जलवायु वर्गीकरण है, ठीक है। तो सर्वाधिक मान्य जलवायु वर्गीकरण है वो कौन सा है, तो वो थॉर्नथवेट का है, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो दोस्तों मैंने आपको इसमें मैंने बता दिया कि जलवायु वर्गीकरण को है व्यक्तिगत आधार पर तीन भागों में बांटा गया था, कोपेन, टिवार्थो और थॉर्नथवेट को, थॉर्नथवेट, ठीक है, इन तीनों का वर्गीकरण मैंने आपको बता दिया है। कल अपन दोस्तों जलवायु में ही आगे के दो टॉपिक थे वो पढ़ेंगे, कल अपनी जलवायु भी कंप्लीट हो जाएगी। और अगर पिछले अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो दोस्तों उनको ज़रूर देखें, क्योंकि ऐसे वीडियो से आपकी तैयारी है वो रेगुलर जारी रहेगी। और Aaradhya RAS ACADEMY के साथ में बने रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।